सो गाइज़ अगर आप किसी भी पेमेंट बैंक में अपना zero balance saving account open करना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि आप Airtel payment bank में अपना zero balance saving account open करें, क्योंकि मैं पर्सनली Airtel payment bank के अकाउंट को चार साल से यूज़ कर रहा हूं और इस अकाउंट के मुझे कुछ एडवांटेज भी देखने को मिले और कुछ डिसएडवांटेज भी देखने को मिले, जो कि इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूँ। सो जैसा कि आप लोग यहाँ पर साइड में देख सकते हैं, मैंने इस टाइम एक zero balance saving account Airtel payment bank में ओपन किया है। अकाउंट सक्सेसफुल ओपन हो चुका है और इस अकाउंट का जो बैलेंस है अभी जीरो है। हम यहाँ पर डेबिट कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो वर्चुअल डेबिट कार्ड हमें मिलता है वो यहाँ पर जनरेट हो चुका है और अब हम इस वर्चुअल डेबिट कार्ड से किसी भी फोन पे, गूगल पे, पेटीएम पे या फिर किसी भी यूपीआई एप्लीकेशन में अपने अकाउंट को क्रिएट कर सकते हैं। सो गाइज यूट्यूब पर आपको बहुत सारी वीडियोस देखने को मिल जाएंगी जिसमें कि आप सभी को बताया जाता है कि आप लोग ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से सिर्फ आधार कार्ड से ही Airtel payment bank में अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। तो आप सभी को बता दूं, Airtel payment bank में सिर्फ आधार कार्ड से आप लोग अपने अकाउंट को तभी ओपन कर सकते हैं जब आप लोग अपने फिजिकल आधार कार्ड को ऑफलाइन के माध्यम से एयरटेल के पॉइंट पर जाएंगे और वहां पर आप लोग अपने आधार कार्ड के साथ साथ अपने गार्जियन के भी आधार कार्ड को लगाएंगे तो एयरटेल पॉइंट से आपका माइनर एक अकाउंट ओपन किया जाएगा और जिस अकाउंट की आपको कुछ लिमिटेशन भी देखने को मिल जाएंगी। अगर आपको खुद से अपने मोबाइल फोन से ऑनलाइन Airtel payment bank में अकाउंट को ओपन करना है तो इसके लिए आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड होना जरूरी है। इसके साथ ही यहाँ पर मैं आप सभी का एक और डाउट क्लियर कर देता हूं। आपके पास में एयरटेल की सिम कार्ड है तब भी आप लोग इसमें Airtel payment bank में अपने अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास जियो, बी आई, बी एस एन एल किसी भी टेलीकॉम कंपनी की सिम कार्ड है तब भी आप लोग यहाँ पर Airtel payment bank में अपने जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट को ओपन कर सकते हैं, क्योंकि आपका यहाँ पर जो भी अकाउंट ओपन किया जाता है वो नंबर के बेस पर नहीं किया जाता है, वो आप लोग जो भी डॉक्यूमेंट सबमिट करते हैं उस डॉक्यूमेंट के बेस पर आपका अकाउंट ओपन किया जाता है। So guys Airtel payment bank में अपने जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट को ओपन करने के लिए सबसे पहले आप सभी को एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना होगा। तो एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन की डाउनलोडिंग लिंक आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्रोवाइड कर दी है, उस लिंक पर आप लोग क्लिक करके अपने मोबाइल फ़ोन में इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे। एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करने के बाद में इसे आप लोग अपने फ़ोन में ओपन करेंगे। इसके बाद आप लोग इस वाले बॉक्स में अपने मोबाइल नंबर को एंटर करेंगे, जिस भी नंबर से आप लोग यहाँ पर Airtel payment bank में अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं। इसके बाद गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपके नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। आपकी सिम कार्ड अगर इसी फ़ोन में पड़ी हुई है तो ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ परमिशंस को अलाउ कर देना है। परमिशन को आप लोग यहाँ पर जैसे ही अलाउ करेंगे तो आप सभी के सामने एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन के होम पेज का इंटरफेस आप सभी को यहाँ पर कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। सो गाइज यहाँ पर मैं आप सभी को बता दूं, Airtel payment bank में अपने अकाउंट को ओपन करने के लिए सबसे पहले आप सभी को यहाँ पर एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन में अपने वॉलेट को एक्टिवेट करना होगा। अपने वॉलेट को एक्टिवेट करने के बाद ही आप लोग यहाँ पर Airtel payment bank में अपने अकाउंट को ओपन कर सकते हैं।
तो अपने वॉलेट को एक्टिवेट करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर वॉलेट वाला सेक्शन दिया रहेगा। आप लोग यहाँ पर गेट वॉलेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने वॉलेट को एक्टिवेट करने के लिए सारी डिटेल फिल करने का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले इस वाले बॉक्स में आप लोग अपने आईडी प्रूफ के हिसाब से अपने फर्स्ट नेम को एंटर करेंगे। इसके बाद लास्ट नेम एंटर करेंगे। यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे। अपनी ईमेल आईडी को इस वाले बॉक्स में एंटर करेंगे। अपने एरिया के पिन कोड को इस वाले बॉक्स में एंटर करेंगे। जो भी आप लोग अपनी आईडी प्रूफ इस वॉलेट को एक्टिवेट करने के लिए देना चाहते हैं उसे आप लोग यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि आप आधार कार्ड को ही यहां पर सिलेक्ट करें। इसके बाद अपने आधार कार्ड के नंबर को इस वाले बॉक्स में एंटर करेंगे और यहां पर एक चेक मार्क लगाएंगे और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहां पर एक फोर डिजिट का एक एमपिन क्रिएट करना होगा। तो यहां पर आप लोग कोई भी अपना फोर डिजिट का एक स्ट्रॉन्ग एमपिन सेट कर लेंगे। कंफर्म आप लोग एमपिन यहां पर एंटर करेंगे और फिर डन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके इस नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी चेक करके आप लोग इस वाले बॉक्स में एंटर करेंगे। इसके बाद कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आप सभी को यहाँ पर कंग्रेचुलेशंस का मैसेज देखने को मिल जाएगा और रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल का मैसेज भी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो वॉलेट है वो यहाँ पर एक्टिवेट कर दिया गया है और जो हमारा यहाँ पर वॉलेट एक्टिवेट किया गया है उसकी लिमिट हमें नौ हज़ार रुपये मिली है। आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेस पर आपको जो भी लिमिट मिलेगी वो आप सभी को यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो हम यहाँ पर एक्सप्लोर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। एक्सप्लोर के ऑप्शन पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन के होम पेज पर हम आ जाएंगे। अब यहाँ पर मेरा वॉलेट एक्टिवेट हो चुका है। आप यहाँ पर मेरे वॉलेट का बैलेंस भी देख सकते हैं, अभी जीरो बैलेंस है। तो अब हमें यहाँ पर अपने airtel payment bank में अपने जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट को ओपन करना है। तो इसमें अपने अकाउंट को ओपन करने के लिए आप सभी को यहाँ पर मोर का एक ऑप्शन दिया रहेगा। आप लोग मोर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको ओपन बैंक अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा। इस वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर डॉक्यूमेंट सबमिशन का एक पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें कि आपको इस वाले बॉक्स में अपने आधार कार्ड नंबर को एंटर करना है। यहाँ पर आपको अपने पैन कार्ड नंबर को एंटर करना है और यहाँ पर एक चेक मार्क लगाना है और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो ओटीपी आप लोग चेक करके इस वाले बॉक्स में एंटर करेंगे और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके आधार कार्ड से जो भी आपकी डिटेल होगी वो ऑटोमेटिक ही यहाँ पर फेच कर ली जाएगी। यहाँ पर आपको सिर्फ अपनी एडिशनल इन्फॉर्मेशन ही फिल करनी होगी। तो यहाँ पर एडिशनल इन्फॉर्मेशन में आप सभी को सबसे पहले अपने फादर के नेम को एंटर करना है, फिर आपको मदर के नेम को एंटर करना है। इसके बाद आपको मैरिटल स्टेटस को सिलेक्ट करना है कि आप मैरिड हैं या फिर अनमेरिड हैं। अपनी ईमेल आईडी को इस वाले बॉक्स में एंटर करना है। यहाँ पर सेलेक्ट प्रोफेशन का ऑप्शन दिया रहेगा, यहाँ से आप लोग अपने वर्क को सिलेक्ट करेंगे कि आप लोग क्या काम करते हैं। इसके बाद यहाँ पर सेलेक्ट एनुअल इनकम का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे। जितने भी रुपए आप लोग एक साल के अंदर अर्न कर लेते हैं उन्हें आप लोग यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप लोग थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस का ऑप्शन मिल जाएगा। तो अगर आपका ये एड्रेस आधार कार्ड के एड्रेस से बिल्कुल सेम है तो आप लोग यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अदरवाइज अगर नहीं है तो आप लोग नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर अपने कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस को फिल कर देंगे और फिर आप लोग सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने अकाउंट के लिए एक एमपिन को सेट करना होगा जो कि फोर डिजिट का रहने वाला है। तो आप लोग यहाँ पर फोर डिजिट का कोई भी एमपिन सेट कर सकते हैं।
दोबारा से आप लोग कंफर्म एमपिन यहाँ पर एंटर करेंगे और डन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर नॉमिनी की डिटेल्स को फिल करने का पेज आ जाएगा, जिसमें कि आपको नॉमिनी की डिटेल को फिल करना है। अगर आप लोग चाहें तो नॉमिनी की डिटेल को अपने अकाउंट को ओपन करने के बाद में भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप लोग नॉमिनी को अभी ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप लोग नॉमिनी के नाम को एंटर करेंगे। इसके बाद नॉमिनी की जो भी डेट ऑफ बर्थ उसके आईडी प्रूफ में होगी उसे आप लोग यहाँ पर देख करके एंटर कर देंगे। इसके बाद सेलेक्ट नॉमिनी रिलेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका नॉमिनी के साथ में जो भी रिलेशन होगा उसे आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको नॉमिनी एड्रेस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसमें कि आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि अगर नॉमिनी का एड्रेस और आपका एड्रेस सेम है तो आप लोग येस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको नॉमिनी के एड्रेस को फिल करना नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर नॉमिनी का एड्रेस दूसरा है तो आप लोग यहाँ पर नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और नॉमिनी के एड्रेस की सारी डिटेल को यहाँ पर आप लोग फिल कर देंगे। इसके बाद आप लोग सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें कि आपको एक मैसेज देखने को मिल जाएगा बी आर ऑलमोस्ट there. तो यहाँ पर Airtel Payment Bank में आपका जो अकाउंट है वो लगभग यहाँ पर ओपन हो चुका है। यहाँ पर अब आपको सिर्फ अपनी वीडियो केवाईसी ही करनी है और वीडियो केवाईसी आप लोग जैसे ही कंप्लीट कर लेंगे तो आपका Airtel Payment Bank में सक्सेसफुल अकाउंट ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर वीडियो केवाईसी को कंप्लीट करने से पहले आप सभी को यहाँ पर कुछ बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आप सभी लोग जो भी इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं उसकी इंटरनेट स्पीड जो है अच्छी खासी मिल रही हो तभी आप लोग वीडियो केवाईसी कंप्लीट करें। इसके साथ ही जब आप लोग वीडियो केवाईसी करने जाएं तो आपके पास में फिजिकल आधार कार्ड और पैन कार्ड होना चाहिए और एक व्हाइट पेपर होना चाहिए और एक ब्लैक कलर का पेन होना चाहिए, जिस पेन से आप लोग उस व्हाइट कलर के पेपर पर सिग्नेचर करके दिखाएंगे और अपने आधार कार्ड और पैन कार्ड को भी आप लोग दिखाएंगे। तो ये सभी चीजें जब आप लोग रेडी कर लेते हैं, रेडी करने के बाद में जब आपको वीडियो केवाईसी कंप्लीट करनी हो तो आप लोग शेड्यूल नौ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा, जिसमें कि आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आप लोग वीडियो केवाईसी करने के लिए रेडी हैं, तैयार हैं। अगर आप लोग तैयार हैं तो आप लोग नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ नाउ वाले ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके फोन का जो फ्रंट कैमरा है वो ओपन हो जाएगा, वीडियो केवाईसी का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा। आपको यहाँ पर अपना फेस दिखाना है, आपके फेस को डिटेक्ट किया जाएगा। आपको अपने physical Aadhaar card, PAN card को यहाँ पर कैमरे में दिखाना होगा और उस व्हाइट पेपर पर सिग्नेचर करके आपको दिखाने होंगे। आप लोग वीडियो केवाईसी जैसे ही यहाँ पर कंप्लीट कर लेंगे, कंप्लीट करने के बाद में कंपनी की तरफ से आप सभी का Airtel Payment Bank में zero balance saving account open कर दिया जाएगा। सो गाइस, जैसा कि आप यहाँ पर साइड में देख सकते हैं, वीडियो केवाईसी कंप्लीट करने के बाद में मैंने यहाँ पर 30 से 40 मिनट का वेट किया। वेट करने के बाद में मेरा जो Airtel Payment Bank में अकाउंट है वो सक्सेसफुल ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सेविंग अकाउंट वाले सेक्शन में अभी मेरा जो बैलेंस है वो बिल्कुल जीरो है और यहाँ नीचे की साइड में डेबिट कार्ड का ऑप्शन दिया गया है। हम डेबिट कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो मेरा जो भी इसका वर्चुअल डेबिट कार्ड होगा वो मेरे सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा।
यहाँ पर इस वर्चुअल डेबिट कार्ड को यूज़ करके हम ऑनलाइन जो भी यूपीआई एप्लीकेशन आते हैं उनमें अकाउंट को क्रिएट कर सकते हैं और फिर हम यूपीआई एप्लीकेशन से इस अकाउंट से कहीं पर भी पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। सो गाइस, जब आप लोग यहाँ पर Airtel payment bank में अपने सक्सेसफुल अकाउंट को ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर आप सभी को दो तरह के कार्ड देखने को मिल जाएंगे। एक होगा वर्चुअल डेबिट कार्ड और दूसरा होगा फिजिकल डेबिट कार्ड। तो आपको जो भी वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलेगा उसमें आपको पच्चीस रुपये प्लस जीएसटी एनुअल के हिसाब से चार्ज पे करना होगा। मैं पर्सनली आपको बताऊं तो मुझे Airtel payment bank के अकाउंट को ओपन करते हुए चार साल हो गए, लेकिन मुझसे अभी तक कोई भी यहाँ पर वर्चुअल कार्ड का जो भी चार्ज पड़ता है वो नहीं लिया गया है। और इस वर्चुअल डेबिट कार्ड से आप लोग एयरटेल पॉइंट पर जा करके पच्चीस हजार रुपए तक आसानी से विड्रॉ कर सकते हैं। और अगर हम यहाँ पर बात करें फिजिकल डेबिट कार्ड की तो ये आपको काफ़ी महंगा पड़ने वाला है। इस कार्ड को लेने के लिए आप सभी को इस एप्लीकेशन से ही ऑर्डर करना होगा और ऑर्डर करने के बाद में इस कार्ड को अगर आप लोग यूज़ करना चाहते हैं तो आप लोग किसी भी एयरटेल पॉइंट पर जाएंगे, वहां पर आप लोग पैसे विड्रॉ करना चाहेंगे तो आप लोग डेली इस कार्ड को यूज़ करके पच्चीस सौ रुपये ही मैक्सिमम विड्रॉ कर पाएंगे। तो मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि आप इसके वर्चुअल डेबिट कार्ड को ही यूज़ करके अपना काम चला लें। फिजिकल डेबिट कार्ड को लेने से आपको कोई भी ज़्यादा फायदा नहीं होगा।